जैसा कि आप देख सकते हैं, जो CRPF की ओर से ग्रुप सी की भर्ती आ रही है, उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी आउट हो चुका है, CRPF ग्रुप सी नोटिफिकेशन। इसमें आपको बहुत सी पोस्टर्स देखने के लिए मिलेंगी, जूनियर इंजीनियर की पोस्टर्स देखने के लिए मिलेगी, हिंदी ट्रांसलेटर की पोस्टर्स, जेआर अकाउंट ऑफिसर की, अपर डिवीजन क्लर्क की, स्टेनोग्राफर की, इन सभी पोस्टर्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत आपका हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी jobs में। तो कैसे हैं आप सब? आई होप आप सभी ठीक होंगे। आज हम फिर से एक बार आपके साथ हैं एक और नई जॉब अपडेट के साथ। तो आप सभी स्टूडेंट के लिए खुशखबरी है, क्योंकि CRPF में ग्रुप सी की भर्ती जो आनी थी वो आ चुकी है। आज हम इस वीडियो में इसी टॉपिक के बारे में बात करेंगे, इसी वैकेंसी के बारे में बात करेंगे कि क्या-क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहेगा, लास्ट डेट कब है, स्टार्टिंग डेट कब है, इन सब चीज़ों के बारे में। अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो आपको जो मंथली सैलरी दी जाएगी इस जॉब में वो दी जाएगी एट्टी थ्री थाउजेंड, तिरासी हज़ार आपको मंथली सैलरी इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी। और जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है टेंथ पास, ट्वेल्थ पास। तो अगर आपके पास ट्वेल्थ पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है। सो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो में बने रहें और ऑल इंडिया के कैंडिडेट इस जॉब में अप्लाई कर सकते हैं। और जब ये CRPF की ओर से सीधी भर्ती आ रही है और मेल एंड फीमेल चाहे आप इंडिया की किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं, आप इस वैकेंसी में अप्लाई कर पाएंगे। मैं आपको सब बताऊंगा कि एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, कैसे आपको अप्लाई करना है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में बात करेंगे। लेकिन ये बताने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी jobs को, jobs के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए। और फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन नहीं किया हुआ तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इस ग्रुप को ज्वाइन करने का, इस चैनल को ज्वाइन करने का फ़ायदा ये होगा कि जो भी जॉब की न्यू नोटिफिकेशन आएगी उसकी लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले आपको इस ग्रुप में दी जाती है। सो जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए हमारे टेलीग्राम चैनल को, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो बिना टाइम वेस्ट किए चलो चलते हैं आज की वीडियो की ओर। जैसा कि आप देख सकते हैं, जो CRPF की ग्रुप सी की भर्ती आ रही है उसका जो ऑफिशियल नोटिफिकेशन है वो भी जारी हो चुका है। इसमें आपको जूनियर इंजीनियर की पोस्ट्स देखने के लिए मिलेगी, Hindi translator, JR accounts officer, upper division clerk, stenographer grade, इन सभी पोस्ट्स में आपको डिफरेंट डिफरेंट वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। ज़्यादा जानकारी के लिए अभी चलते हैं हम अपनी वेबसाइट पे। फ्रेंड्स, अभी हम बात कर लेते हैं जो CRPF की ओर से ग्रुप सी की भर्ती आ रही है उसकी जॉब की डिटेल्स के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसमें जो आपको टोटल नंबर ऑफ पोस्ट्स देखने के लिए मिलेंगी वो मिलेंगी सिक्सटी टू पोस्टर्स। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी पोस्टर्स आपको इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी और कितनी कितनी उनमें वैकेंसी दी गई है। तो सबसे पहले है स्टेनोग्राफर की पोस्टर्स, जिसमें फाइव वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। सेकंड नंबर पे है एलडीसी की, जिसमें ट्वेंटी थ्री वैकेंसी है। थर्ड नंबर पे है जूनियर इंजीनियर की पोस्ट, जिसमें सिक्सटीन वैकेंसी है। इसके बाद है अपर डिवीजन क्लर्क की, जिसमें ट्वेल्व वैकेंसी है। इसके बाद accounts officer and Hindi translator की पोस्ट है, जिसमें आपको टोटल फाइव वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम बात कर लेते हैं कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में कि इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म लगना है वो कब से स्टार्ट होंगे, लास्ट डेट कब है उसके बारे में। तो जो इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है उसकी स्टार्टिंग डेट जो है वो है टेन मई ट्वेंटी ट्वेंटी वन। दस मई 2021 को इसके जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म है वो लगना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो लास्ट डेट है एप्लीकेशन फॉर्म को फिल करने के लिए वो है ट्वेंटी सिक्स जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन। तो आप छब्बीस जून 2021 से पहले पहले अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये बात होगी कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं मंथली सैलरी कितनी मिलेगी आपको इस जॉब में। अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो डिफरेंट डिफरेंट पोस्टर्स के हिसाब से आपको डिफरेंट डिफरेंट सैलरी देखने के लिए मिलेगी। और जो आपको सैलरी देखने के लिए मिलेगी वो मिलेगी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड से लेकर एट्टी वन थाउजेंड मंथली आपको इस जॉब में सैलरी देखने के लिए मिलेगी अगर आपका इस जॉब में सिलेक्शन हो जाता है तो। और फ्रेंड्स, अगर आपने जो इंडियन रेलवे की ओर से भर्ती आ रही है वो वाली वीडियो नहीं देखी हुई तो आप वो भी वीडियो देख सकते हैं। उसमें जो आपको सैलरी दी जाएगी वो दी जाएगी थर्टी फाइव थाउजेंड और टेंथ पास के कैंडिडेट भी इसमें अप्लाई कर सकते हैं। इसमें आपका कोई भी एग्जाम नहीं होगा, कोई भी फीस नहीं लगेगी। ऑल इंडिया के मेल एंड फीमेल कैंडिडेट इस जॉब में अप्लाई कर सकते हैं। ज़्यादा जानकारी के लिए मैंने उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप उस वीडियो को भी देख सकते हैं इस वीडियो को देखने के बाद। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम बात कर लेते हैं एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में। जो CRPF की ग्रुप से भर्ती आ रही है उसकी जो एजुकेशन क्वालिफिकेशन है वो क्या मांगी गई है, एज लिमिट क्या रहने वाली है, सिलेक्शन प्रोसेस क्या होगा और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट आपको चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो सबसे पहले हम बात कर लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। तो जो लोअर डिवीजन क्लर्क की है उसके लिए जो आपको एजुकेशन क्वालिफिकेशन चाहिए वो चाहिए मिनिमम ट्वेल्थ पास। आपके पास ट्वेल्थ पास का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए और आपकी जो कंप्यूटर कीबोर्ड में टाइपिंग की स्पीड है वो होनी चाहिए थर्टी फाइव वर्ड्स पर मिनट आपकी स्पीड होनी चाहिए, इंग्लिश में और हिंदी में भी होनी चाहिए। इसके बाद सेकंड नंबर पे बात कर लेते हैं स्टेनोग्राफर की पोस्ट्स में। तो इसमें जो अगर आप स्टेनोग्राफर ग्रेड में अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको जो मिनिमम एजुकेशन क्वालिफिकेशन आपके पास होनी चाहिए वो होनी चाहिए आपके पास ट्वेल्थ का एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए। और उसके बाद आपके पास स्किल टेस्ट होगा आपका, जिसमें आपको 80 वर्ड्स पर मिनट लिखने होंगे। अपर डिवीजन क्लर्क में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए आपके पास डिग्री चाहिए फ्रॉम ए रिकॉग्नाइज्ड यूनिवर्सिटी। इसके बाद अगर आप जे आर अकाउंट में अप्लाई करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको पास डिग्री होनी चाहिए। इसके बाद अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं जूनियर इंजीनियर में तो आपके पास डिग्री होनी चाहिए सिविल इंजीनियर में। तो ये होगी बात एजुकेशन क्वालिफिकेशन की। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एज लिमिट क्राइटेरिया के बारे में कि आपकी मिनिमम और मैक्सिमम एज कितनी मांगी गई है इस जॉब में अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो जो मिनिमम एज मांगी गई है अप्लाई करने के लिए वो मांगी गई है एटीन ईयर्स।
और अगर मैक्सिमम एज की बात करें तो वो मांगी गई है 27 ईयर्स। तो कम से कम आपकी 18 और 27 के इसमें आप फॉल करने चाहिए अगर आप इस जॉब में अप्लाई करना चाहते हैं। और जो कैंडिडेट बिलोंग करते हैं ओबीसी कास्ट से, उनके लिए थ्री इयर्स की रिलैक्सेशन आपको इस जॉब में देखने के लिए मिलेगी। और जो कैंडिडेट एससी या एसटी से बिलोंग करते हैं उनके लिए फाइव इयर्स की रिलैक्सेशन आपको एज लिमिट में देखने के लिए मिलेगी। तो फ्रेंड्स, इसके बाद हम बात कर लेते हैं सिलेक्शन प्रोसेस क्राइटेरिया के बारे में कि इस जॉब में जो आपका सिलेक्शन होगा वो किस बेसिस पे होगा। तो सबसे पहले तो फ्रेंड्स आपका रिटन एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा और रिटन एग्जाम में अगर आप क्वालिफाई कर लेते हैं तो उसके बाद आपका टाइपिंग टेस्ट करवाया जाएगा। टाइपिंग टेस्ट होने के बाद आपका फिजिकल टेस्ट करवाया जाएगा और अगर आप इन तीनों टेस्ट में क्वालिफाई कर लेते हैं तो लास्ट में आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट निकाली जाएगी। और अगर आपका फाइनल मेरिट लिस्ट में नाम आ जाता है तो आपके लास्ट में आपके डॉक्यूमेंट्स की वेरिफिकेशन की जाएगी आपके अपॉइंटमेंट के लिए। तो फ्रेंड्स, ये बात होगी सिलेक्शन क्राइटेरिया के बारे में। इसके बाद हम बात कर लेते हैं अगर आप एलिजिबल हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए अप्लाई करने के लिए। तो सबसे पहले तो आपके पास एजुकेशन सर्टिफिकेट होना चाहिए, ट्वेल्थ का एजुकेशन सर्टिफिकेट। सेकंड नंबर पे आपके पास डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी होना चाहिए। थर्ड नंबर पे आपके पास आधार कार्ड या पैन कार्ड होना चाहिए एज ए आइडेंटिटी प्रूफ। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कुछ और डॉक्यूमेंट्स की। तो अगर आप एस सी, एस टी और ओ बी सी या ई डब्ल्यू एस इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपके पास कास्ट सर्टिफिकेट भी होना ज़रूरी है रिलैक्सेशन के लिए। इसके बाद आपको फिफ्थ नंबर पे अपना फ़ोटो चाहिए, एक लाइट कलर बैकग्राउंड में आपके पास अपना फ़ोटो होना चाहिए और लास्ट में आपको सिग्नेचर चाहिए होंगे आपके। तो ये बात होगी उन डॉक्यूमेंट्स की जो आपको चाहिए अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं। तो अगर आपके पास ये सभी डॉक्यूमेंट हैं तो आप सक्सेसफुली अप्लाई कर सकते हैं अपना एप्लीकेशन फॉर्म को। तो फ्रेंड्स, ये बात होगी एप्लीकेशन फॉर्म की। तो अप्लाई कैसे करना है, तो आपको CRPF की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाना होगा और CRPF की ऑफिशियल वेबसाइट पे जाके आप अपना जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो सबमिट कर सकते हैं। इसके बाद हम बात कर लेते हैं एप्लीकेशन फॉर्म की फ़ीस कितनी लगेगी उसके बारे में। तो अगर आप जनरल ओबीसी इन कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी वो लगेगी एट हंड्रेड फोर्टी रुपीज़। और अगर आप S C, S T, public work department, E W S या वुमेन कैंडिडेट हैं तो आपकी जो एप्लीकेशन फ़ीस लगेगी वो लगेगी फाइव हंड्रेड रुपीज़। जो पेमेंट मोड होगा वो ऑनलाइन होगा, आपका ऑनलाइन ही एप्लीकेशन फॉर्म भरा जाएगा और आपको ऑनलाइन ही अपनी एप्लीकेशन की फॉर्म की फ़ीस पे करनी होगी। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की वीडियो और अगर वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल न्यू सरकारी jobs को, jobs के रिलेटेड लेटेस्ट अपडेट सबसे पहले पाने के लिए, और जुड़े रहिए हमारे साथ ऐसे ही वीडियो डेली पाने के लिए। तो friends, thanks for watching friends.